Hi, welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number 18। Find the value of square root of 103.0225 and hence find the value of first square root of 10,302.25 and 1.030225। हुआ क्या है यहाँ पर कि यहाँ पर एक Square Root दिया हुआ है जिसमें दिया है 103 पॉइंट, मतलब यहाँ तीन प्लेस के बाद डेसिमल लगाया है, ठीक है, मतलब कि फोर्थ प्लेस पर हम यदि राइट साइड से देखेंगे तो फोर्थ प्लेस पर लगा हुआ है डेसिमल, और यहाँ पर लगा है सेकंड प्लेस पर, यहाँ लगा है सिक्स्थ प्लेस पर। तो डेसिमल का केवल पोजीशन चेंज करके आप वैल्यू कैसे निकालेंगे फास्ट, हम यहाँ पर वही समझेंगे। तो पहले हम इसका वैल्यू निकाल लेते हैं क्योंकि इसकी वैल्यू निकालने के लिए बोला है, उसके बाद से इन दोनों का वैल्यू निकालने के लिए बोला है, जो कि बहुत सिंपल हो जाएगा यदि हम इसको निकाल लेंगे तो, ठीक है। चलिए तो पहले हम इसको सॉल्व करते हैं। This much solution, we have 103 point one hundred three point zero two two five. हमें पहले इसका निकालना पड़ेगा Square Root, तो पेयर बना लेंगे हम यहाँ से। तो वन में ले जाएंगे तो वन से जाएगा, कैंसिल आउट हो गया, जीरो थ्री ऐड करेंगे टू मिलेगा, जो कि जा नहीं पाएगा। यदि वन से ले जाएंगे तब भी ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी वन आ जाएगा, और जो कि थ्री से बड़ा होगा तो डेसिमल के बाद वाला नंबर उतारना पड़ेगा। लेकिन अभी फिलहाल में जीरो ही बढ़ाना पड़ेगा, मतलब कि वन से गया था अब जीरो बढ़ाना भी पड़ेगा क्योंकि हमारा पहली बार यहाँ पर नहीं जा पा रहा है, इसलिए जीरो बढ़ाना पड़ेगा। यहाँ भी जीरो बढ़ाना पड़ेगा। अब डेसिमल है तो डेसिमल भी लगाना पड़ेगा, तो डेसिमल लगाना पड़ेगा, फिर इसके बाद जीरो टू उतारना होगा। अब हो गया ये थ्री हंड्रेड टू, तो अब ये चला जाएगा ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी मीन्स ये आपको चला जाएगा वन से, तो एक बार जाएगा क्योंकि थर्टी में दिए ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे तो एक ही बार जाएगा ना, तो वन से ले जाएंगे, वन वन जा वन, तो मिल जाएगा टू हंड्रेड वन, माइनस करेंगे मिलेगा वन, और यहाँ हो जाएगा जीरो और ये हो जाएगा वन, वन हंड्रेड वन। अब ये आगे वाला ट्वेंटी फाइव जो है उतार लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो मिलेगा आपको टू हंड्रेड टू। अब यहाँ पर यदि हम ले जाएंगे तो देखिए फाइव चला जाएगा बिल्कुल आसानी से, क्योंकि टू फाइव या टेन होता है, तो फाइव से चला जाएगा आराम से, तो फाइव चले जाते हैं, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव को फाइव, फाइव टू जा टेन एंड टू ट्वेल्व, वन कैरी ओवर, फाइव जीरो जीरो वन हो गया एंड फाइव टू जा टेन, कैंसिल आउट हो गया। मीन्स आपको मिल चुका है टेन पॉइंट वन फाइव। तो क्या लिखेंगे, so we have square root of one hundred three point zero two two five is equal to ten point one five. अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर डेसिमल किस प्लेस पर है, फोर्थ प्लेस पर है, मीन्स वन टू थ्री फोर, फोर के बाद आया है डेसिमल यहाँ पर, है ना। तब जाकर के Square root में क्या हो रहा है, दो प्लेस पर डेसिमल है, वन टू। मतलब यहाँ पर देखिए डेसिमल के राइट साइड में केवल डिजिट्स को काउंट करिए, यहाँ पे फोर डिजिट्स हैं और यहाँ पे टू डिजिट्स हैं। तो डेसिमल प्लेस मतलब कि इवन नंबर ऑफ टाइम्स जितना इधर या इधर रहेगा उसके हिसाब से ये डेसिमल प्लेस भी टू टाइम्स मतलब इसके हाफ रहेगा। जैसे यहाँ पे फोर फोर प्लेस पर है, फोर्थ प्लेस पर डेसिमल है, यहाँ पर फोर का हाफ क्या होता है, टू होता है, और ये टू सेकंड प्लेस पर इसीलिए यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा फर्स्ट वाला हो जाएगा, फर्स्ट हमारा square root of one zero three zero two point two five. तो यहाँ पर Square root निकालेंगे तो क्या होगा, देखिए यहाँ पर पहली बार डेसिमल यहाँ था तो अब ये चला गया पॉइंट टू फाइव, मतलब ये आ गया यहाँ पर, यहाँ आ गया है, दो प्लेस आगे बढ़ा है। तो दो प्लेस यदि आगे बढ़ा है तो इसमें भी, इसके आंसर में भी क्या होगा कि यहाँ पर एक प्लेस आगे बढ़ेगा, मीन्स ये हो जाएगा one hundred one point five, आंसर हो गया, दैट्स इट। अब यदि हम सेकेंड का सब देखेंगे तो सेकेंड में क्या बोला है कि one point zero three zero two two five, अब यहाँ पर सिक्स प्लेस पर कर दिया, मतलब कि डेसिमल को लेफ्ट साइड में लाया है। देखिए एक दो, दो प्लेस लेफ्ट में लाया है, तो यहाँ पर जो आंसर हमारा है उसके एक प्लेस लेफ्ट में जाएगा डेसिमल, मीन्स one point zero one five आएगा, मीन्स इसका आंसर हो जाएगा one point zero one five, that's it, ये आंसर आपका है। Thank you so much for watching, bye.